Welcome friend our YouTube channel Technician Spot. दोस्तों Technician Spot पे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो प्रिंटिंग की सीरीज चल रही है, जो मैं प्रिंटिंग की सीरीज आपके लिए रेगुलर लेके आ रहा हूँ, उसी की ये नेक्स्ट वीडियोस है। और अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो चैनल पे सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट पे जाके आप सारी वीडियोस देख सकते हैं। आपका 18 दिसंबर को नेक्स्ट एग्ज़ाम लगा हुआ है, तो आप तैयारी कर सकते हैं अपने नेक्स्ट एग्ज़ाम की। ठीक है दोस्तों, 18 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम है आईएसपी नासिक का, उसमें 80 क्वेश्चंस आ रहे हैं प्रिंटिंग से रिलेटेड। तो आपको अगर सीट चाहिए या आपको पेपर क्वालिफाई करना है तो आपको 40 प्लस क्वेश्चंस को करना ही पड़ेगा। 40 प्लस क्वेश्चंस आपको सही करने पड़ेंगे या आपको 40 से 50 क्वेश्चंस का मार्जिन रखना पड़ेगा प्रिंटिंग में ही, तभी आपका पेपर क्लियर होगा। तो देखिए दोस्तों, अपन चलते हैं कि अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कमेंट कर रहे थे वीडियोस पे कि उनको पेपर के साइज पे, पेपर के साइज ए जीरो से लेके ए टेन जितने भी साइजेस होते हैं उनके साइज पे और पेपर की क्वालिटी, कौन से पेपर यूज करते हैं, किस तरीके के पेपर यूज करते हैं, उन पे एक वीडियो चाहिए थे। तो ये सेपरेट लेक्चर है उन्हीं पेपर के साइज से लेके पेपर की क्वालिटी पर। तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और नेक्स्ट जो भी आपकी क्वेरीज रहेंगी वो कमेंट सेक्शन में करिएगा, मैं आपकी जितनी हो सकेगा उतनी अच्छी तरीके से पढ़ाऊँगा और उसके साथ साथ आपकी हेल्प कर दूँगा। ठीक है दोस्तों, तो आई होप आपको ये वीडियोस, मेरी ये कोशिश थोड़ी अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट करना ज़रूर। ठीक है दोस्तों, शेयर करना मत भूलना। ये देखिए क्या है कि जो भी प्रिंटिंग्स होते हैं, उसे बहुत सारे पेपर यूज़ करते हैं, तो हमारे प्रिंटिंग्स के सेक्शन में क्या रहता है कि मोस्टली ए फोर साइज़ का पेपर यूज किया जाता है। ठीक है दोस्तों, mostly A four size paper use किया जाता है, पर अभी बहुत सारे पेपर्स को भी यूज करते हैं। जैसे हमें यहाँ पर क्या है कि सही प्रिंट आउट के लिए सही पेपर का चयन ज़रूरी होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो भी कार्टेज रहती हैं उसकी कार्टेज मतलब एक ब्लॉक रहेगा जिसमें पेपर लगाया जाता है, उसको उसकी साइज़ अलग-अलग होती है। तो अगर हमें पेपर की साइज़ मालूम है तो उसी कार्टेज में वो बैठेगी। और पेपर किस तरीके से, जैसे मैट पेपर होता है, ग्लॉसी पेपर होता है, लेज़र प्रिंटर में अलग तरीके के पेपर्स यूज होते हैं, है ना। तो इन्हें ये सारे के सारे पेपर्स कैसे रहते हैं, अपन पहले बात करते हैं कि इंकजेट प्रिंटर पेपर्स कैसा रहता है। जैसे लेबल वगैरह के, के रूप में इंकजेट पेपर प्रिंटर को इंकजेट प्रिंटर के साथ में साथ में काम करते हैं, इसे डिज़ाइन किया गया है। इंकजेट फोटो पेपर होता है, बिजनेस कार्ड्स, ग्लॉसी इंकजेट, ये सारे के सारे ऐसे रूप हैं, ऐसे टर्मिनोलॉजी हैं जो इंकजेट लेज़र प्रिंटर में काम आते हैं, लेज़र प्रिंटर में ऐसे पेपर्स को यूज करते हैं, ठीक है। तो देखिए printing paper inkjet printer के साथ में काम करते हैं और पेपर का उपयोग करना सबसे अच्छा होता है। सर्वोत्तम परिणाम प्राप्त करने के लिए इन्हें डिज़ाइन किया जाता है। कैसे पेपर को? प्रिंटिंग पेपर इंकजेट प्रिंटर के साथ में, ठीक है दोस्तों। तो अभी यहाँ पर जो लेज़र प्रिंटर पेपर है वो किसी तरीके के होते हैं। लेज़र प्रिंटर में मोस्टली इंकजेट पेपर प्रिंटर के बीच इंकजेट प्रिंटर जो होता है उसको यूज करते हैं। और उसके साथ साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि जो इसमें टोनर्स वगैरह होते हैं, कार्ट्रिज होते हैं, उसका भी उपयोग करते हैं। स्याही का सोखने वाली जो कागज़ होता है वो स्याही को सोखने वाला रखते हैं, मतलब वो बहुत जल्दी स्याही को जो इंक होती है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, है ना। फिर आपको मैट पेपर के बारे में बता, देखिए मैट पेपर थोड़ा सा धुंधला या गंदा पेपर आपको बोल सकते हैं, उसको गंदा या नहीं कहेंगे पर उसका कलर थोड़ा सा वैसा फेडिंग टाइप का होता है। वो मैट पेपर का उपयोग होता है जो फिनिश के साथ आती है, एक बिना बनावट वाली फिनिश के साथ में एक मैट पेपर सीट एक चिकनी और बिना मैट फो, फो, फोटो की तरह होता है और न्यूनतम चमक चाहते हैं, बहुत कम चमक रहती है, उस तरीके का प्रिंट होता है। और ग्लॉसी पेपर क्या होता है, ग्लॉसी पेपर जो होता है ना आपका, वो बहुत ही ज़्यादा चमकदार अच्छा लगता है और उसको मेन जो होते हैं प्रोजेक्ट वगैरह उसको बनाने के लिए ये जब टिकाऊ और स्याही और अच्छे रंग की गहराई वाले कार्ट्रिज के साथ में जोड़ा जाता है। जो चमकदार पेपर, चमकदार प्रिंटिंग पेपर आपके प्रिंट आउट को तेज और शानदार रंग का बना देता है, ठीक है। बहुत ही आकर्षक वाली वगैरह रहेंगी ना प्रिंटिंग, तो उसके लिए ग्लॉसी पेपर का इस्तेमाल करते हैं। फिर एक कार्ड स्टॉक पेपर भी होता है। ये कार्ड स्टॉक जैसे आपका व्यवसाय है, प्रिंट कार्ड बनाने हैं, आपने एक प्रिंट कार्ड देखा होगा ना आपने कि एक कार्ड्स वगैरह दे देता है कि शॉपकीपर के पास जाइए, अगर वो बहुत बड़ा डीलर है तो वो अपना कार्ड दे देता है, उसमें नंबर और नाम वगैरह देते हैं, तो उस तरीके के कार्ड स्टॉक पेपर्स होते हैं, वो होते हैं, वो थिक भी होते हैं, ये भी ध्यान रखें, टिकाऊ भी होते हैं। फिर एक रिज्यूम पेपर होता है। रिज्यूम मतलब ऐसा एक ग्लॉसी पेपर जिसमें अपना रिज्यूम नौकरी के लिए आप जैसे रिज्यूम वगैरह देते हैं उस तरीके का पेपर होता है, तो उसको यूज करते हैं। अब हम अब चलते हैं पेपर्स की साइज़ पे, ठीक है दोस्तों। तो पेपर का साइज़ क्या है, ए टू जैसे विभिन्न प्रकार के पेपर होते हैं और सबका अलग साइज़ होता है। जैसे देखिए ए ज़ीरो से जो स्टार्ट होती है, ए फोर सबसे ज़्यादा यूज करने वाला, प्रिंटिंग में सबसे ज़्यादा यूज होगा ए फोर। अभी जो मैं आपको जितने भी कागज़ बता रहा हूँ वो बहुत ध्यान से इसके पढ़िएगा, इसको आप नोट भी कर सकते हैं, नोट करके रख लीजिएगा। देखिए जो ए फोर साइज़ पेपर होता है उसका साइज़ क्या होगा, देखिए ए फोर साइज़ जो है main A zero, A zero से स्टार्ट होता है। जो ए सीरीज़ है उसकी बात कर रहा हूँ, तो ए ज़ीरो में four eight forty one into eleven eighty nine M M की। एम एम का जो आपका ये लंबाई और चौड़ाई रहती है वो इतनी रहती है ए ज़ीरो में। तो ए ज़ीरो सबसे बड़ा पेपर भी हो सकता है। देखिए यहाँ पर ए ज़ीरो जो है सबसे बड़ा है, फिर आपका ए वन है, फिर आपका ये सॉरी यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया, ए वन है जो five ninety four into eight forty one M M का है, और फिर ए टू है जो four twenty into five ninety four M M का है। और उसके साथ साथ फिर ए थ्री की बात कर लेते हैं तो ए थ्री की जो है two ninety seven into four twenty M M है। और ए फोर जो सबसे ज़्यादा, अगर आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि मोस्ट यूज होने वाला, मोस्टली यूज होने वाला जो आपका आ, पेपर है वो कौन सा है, तो वो पेपर होगा ए फोर पेपर। और या आपसे इसकी लेंथ, देखिए प्रीवियस पेपर में इसकी जो लंबाई और चौड़ाई लेंथ इंटू ब्रेथ है वो पूछी गई है, तो ध्यान से इसको समझिएगा। ये सारे ए ए फाइव पेपर जो होता है उसकी कितनी लेंथ होगी, one forty eight into two hundred ten M M. उसके साथ साथ ए सिक्स है one hundred five into one forty. देखिए जैसे जैसे ए paper size बढ़ता जा रहा है, मतलब पेपर ए ग्रेड बढ़ता जा रहा है, फोर से फाइव से सिक्स ऐसे चलता जा रहा है, पेपर की साइज छोटी होती जा रही है। तो एक क्वेश्चन प्रीवियस में पूछा था कि सबसे बड़ा पेपर कौन सा है, या आपका एस पी पी में, एस पी पी हैदराबाद का जब एग्ज़ाम हुआ था तो वहाँ बिग साइज ऑफ पेपर पूछ लिया था। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ए एट जो है fifty two into seventy four M M का होगा, ए नाइन आपका thirty seven to fifty two होगा, और एक ए टेन है, ये लास्ट पेपर ए सीरीज का है, वो twenty six into thirty seven होगा। अब देखिए यहाँ पे जो बड़े प्रिंटर प्रिंट आउट होते हैं उनके लिए ए टू और ए वन और ए टू पेपर का यूज किया जाता है, और छोटे के लिए ए फाइव और ए सिक्स। ये भी पूछ सकता है कि मास्टर पीस पोस्टर बनाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे बिग साइज़ है तो उसके लिए ए वन ए टू, और अगर मास्टर पीस वगैरह छोटे हैं ना तो उसके लिए ए फाइव और ए सिक्स टाइप के पेपर सीट का यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट नेक्स्ट बताता हूँ मैं आपको कि और कौन से पेपर्स रहते हैं। देखिए अभी ये सी टाइप सी साइज आपने नया सुना होगा कि सी साइज भी पेपर होते हैं, जैसे ए साइज़ के होते हैं ना वैसे सी साइज होता है। ए आकार के कागज़ की तरह संख्या छोटी होती है, सी आ, कागज़ का आकार उतना ही बड़ा होता है, जबकि आप सी पेपर साइज के जो प्रिंट होते हैं उनकी जो क्लोजिंग होती है या उनका जो नंबर्स होता है वो सी वन से सी टेन तक की तरफ होता है। ठीक है दोस्तों, तो सी वन इसका देखिए इसमें भी सेम है। अभी अगर सी क्लॉज पूछ लेगा तो सबसे ऊपर सबसे बड़ा, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, ऐसे चल के चलता है। मतलब ये सबसे ज़्यादा जो लेंथ और ब्रेथ दी हुई है वो दी है आपकी ए सी वन की, और सी ज़ीरो इससे ज़्यादा बड़ा होगा। तो इस तरीके से चलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो साइज़ है आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा।
नेक्स्ट चलते हैं सी टेन। सी टेन सबसे छोटा होता है और यहाँ बोल रहा है आपसे कि सी पेपर एक अन्य सामान्य कारक यह है कि प्रत्येक आकार के बीच आकार का अंतर ए पेपर के समान होता है। यह सुनिश्चित करने के लिए आप सी पेपर के लिफाफे के भीतर संबंधित ए प्रकार को आसानी से फिट कर सकते हैं। ठीक है, उसका जो लिफाफा उसके अंदर कह रहे हैं कि ए टाइप पेपर को फिट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अभी देखते हैं कि पेपर वेट गाइड क्या कहती है। देखिए यहाँ पर मैंने आपको पेपर वेट गाइड भी बताई है कि हाँ, लाइट, मीडियम और हैवी क्या होंगे। देखिए सेवेंटी फोर का जो है एल बी एस, देखिए एल बी पाउंड के बारे में आपको ना पता हो तो आप यहाँ पर समझ लीजिए कौन कितने पाउंड का होता है और इससे आप इसको समझ सकते हैं। इसमें एक क्वेश्चन आया था कि इतने जीएसएम का, इतने जीएसएम का पेपर का वेट कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप चीज़ एक चीज़ याद रखिएगा, यहाँ मोस्टली आपसे मोस्टली पेपर का वेट नहीं पूछता है, यहाँ पर पूछ लेता है कि कौन हैवियर होगा और कौन लाइटर होगा। जैसे यहाँ 250 जीएसएम लिखा और यहाँ 110 लिखा है, तो यहाँ से जो बड़ी रीडिंग होगी इससे ही आप समझ जाएँगे कि जैसे 250 जीएसएम का फुल फॉर्म क्या होता है ये भी पूछ सकता है आपसे। पर अभी आपको मैं क्वेश्चंस को, लेक्चर को ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगा, आपको बताता हूँ कि 250 जीएसएम हाइयर होगा या हैवियर होगा या 110। तो देखिए जो, जो आपकी रीडिंग ज़्यादा है, मतलब 250 ज़्यादा है ना, तो 250 हैवियर होगा, मतलब भारी होगा, और 110 हल्का होगा। ठीक है दोस्तों, और जीएसएम का फुल फॉर्म क्या होगा, ग्राम पर स्क्वायर मीटर। ठीक है, ग्राम पर स्क्वायर मीटर। इसको जीएसएम का फुल फॉर्म भी पूछ सकता है आपसे। अलग कागज़ जैसे शूटिंग वगैरह होती है, फ़ोटो पेपर्स होते हैं ना, वो अलग तरीके से होते हैं। जीएसएम को देखिए यहाँ पर बोला है कि जीएसएम को ग्राम प्रति वर्ग मीटर, ग्राम प्रति वर्ग मीटर या ग्राम पर स्क्वायर मीटर के रूप में मापा जाता है। ठीक है दोस्तों, और जितना ही आपको मैं बता देता हूँ जीएसएम का मूल्य जितना अधिक होगा कागज़ उतना ही मोटा होगा। अभी मैंने आपको बताया था कि 110 जीएसएम ज़्यादा हैवियर होगा या 250, तो 250 जीएसएम ज़्यादा हैवियर होगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ये और से बता दे रहा है कि कौन से पेपर, जैसे 300 जीएसएम है, हैवियर भी होगा तो इसे बिजनेस कार्ड वगैरह के लिए होगा, मैगजीन कवर के लिए 180 का यूज करते हैं, 130 का पोस्टर्स वगैरह जो लगाते हैं ना वो 130 170 के उसमें होता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अभी आपको मैंने कागज़ के बारे में बता दिया कि कौन सा जीएसएम का पेपर किसके लिए यूज होता है। जैसे 80 जीएसएम कार्यालय और मैट पेपर्स होते हैं, मैट पेपर ना ये फोर साइज़ के पेपर्स उसके जो थिकनेस होगी, या दैनिक समाचार वाले और भी पतले होते हैं ना, उनको थर्टी फाइव या फिफ्टी फाइव जीएसएम के बीच की रेंज रहती है, ठीक है ना। कोटिंग्स कौन कौन सी होती हैं, जैसे वार्निश कोटिंग होती है, है ना, या आमतौर पे ये चमक, साटन या सुस्त अच्छी रहती है, वार्निशिंग ख़त्म करने का उपयोग उत्पादित की जाती है, ठीक है दोस्तों। ऐसे यूवी कोटिंग होती है, उसके पेपर के ऊपर सुरक्षात्मक प्रदान करती प्रिंट आउट को और रंग को थोड़ा बढ़ा भी देगा, अच्छा कर देता है। एक तरल के माध्यम से पराबैंगनी प्रकाश का उपयोग करके कठोर होने से पहले लगाया जाता है। मतलब वो जो पेपर्स है उसको टाइट होने से पहले यूवी लेपित कागज़ की मोटाई इस पर निर्भर करती जाती है कि कितना तरल लगाया गया हुआ है, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही आपको मैं बताता हूँ कि ये जो यूवी लाइट है उसके साथ साथ और कौन से प्रिंटर्स होते हैं जिनको यूज किया जाता है। अभी देखिए दोस्तों, जीएसएम के बारे में तो मैंने आपको बताया, अभी यूवी कोटिंग के बारे में बताया। अभी एक जलीय कोटिंग होती है, वाटर कोटिंग होती है, है ना। इंकजेट प्रिंटर में जो तेज़ी से सूखता है इंक वगैरह, उसके लिए भी ये कोटिंग की जाती है। और ग्लिटर, ग्लिटर का जो प्रभाव होता है, जो विशेष टीनिंग या ग्लिटर होते हैं, वो प्रभाव भी नहीं होती कोटिंग के उपयोग किए जाने की वजह से, ठीक है दोस्तों। अभी यहाँ पर जो प्रिंटिंग पेपर्स है, ये सारे के सारे प्रिंटिंग पेपर्स यूज होते हैं। और अब मैंने जितने भी साइज़ बताए हैं आप उसको लिख लेंगे, नोट कर लेंगे, ये आपके एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, ठीक है दोस्तों। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ऐसी थ्योरेटिकल वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा, आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching. Technician spot से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।